Hello guys, how are you? आप लोग कैसे हैं? मैं आज आपको इंसेक्ट के बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगी। सूरज कुमार की कमेंट था कि मैम इंसेक्ट के बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करिए, तभी मैं थोड़ा सा फिर से एक्सप्लेन करूँगी, वैसे मैं पहले डाल चुकी थी। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल अ लाइट ऑफ नॉलेज को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इसको जल्दी से लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और बेल आइकन को प्रेस करिए। ओके, इंसेक्ट में आपका पह, पहले मैं बता चुकी हूँ थोड़े, अब आगे मैं बता रही हूँ। मॉथ, मॉथ जो होता है वो संग सल्क पंखी, उसमें सल्क की तरह पंख होते हैं और ये फंगस मॉथ कीट की प्रजाति है। ये फसलों को हानि पहुंचाते हैं और आपके ऊनी कपड़ों को हानि पहुंचाते हैं। ये आपके घर में मिलेंगे, आपको नमी वाले स्थानों में मिलेंगे, ठंडक में ये दिखाई देते हैं, ठंड में। बेड बग मतलब आपका खटमल, खटमल जो होता है वो आपके फर्नीचर में हो जाता है और फर्नीचर में होने के बाद आप जब उस पर लेटेंगे या कुछ भी होगा तो आपका ये खून पीता है और अनेक प्रकार की बीमारियाँ फैलाता है। इसको दूर करने के लिए हमें अपने फर्नीचर को धूप में रखना चाहिए, गर्म पानी डालना चाहिए। हनी बी मधुमक्खी, ये छत्ता बनाती है फूलों से <clears throat> मधु इकट्ठा करके और उसके मकरंद इकट्ठा करके उससे शहद बनाती है और जो हम लोगों के काम में आता है। स्कॉर्पियन मतलब बिच्छू, बिच्छू ये आर्थ्रोपोडा संघ का जंतु है। ये बहुत ही जहरीला होता है। इसके पीछे जो डंक होता है उसी से ये आपको डंक मारता है, तभी आपको प्रॉब्लम होती है। और अगर ये काट लेता है किसी को तो वो फिर जीवित नहीं रह सकता। <clears throat> इसमें बहुत भयंकर जहर होता है। बीटल, बीटल वर्म पंखी कीट है। ये पौधों की पत्तियों को और फसलों को हानि पहुंचाने का कार्य करता है। लेडी बर्ड, ये भिंडी का कीट है। ये भिंडी के पौधे पे पाया जाता है। ये आठ मिलीमीटर आकार का होता है। स्टिक इंसेक्ट, छड़ी के आकार का ये कीट होता है। ये आपको घरों में पेड़ पौधों पे दिखाई देगा और फसलों में मिलता है। ये भी आपका इसके सिक्स लेग होते हैं और ये भी, ये सारे आपके आर्थ्रोपोडा संघ के जीव हैं, कीट्स हैं। उसके बाद है आपका फ्रूट फ्लाई, सिरका मक्खी, जो आपके ड्रोसोफिला, ड्रोसोफिला मक्खियों का जीन होता है ये आपका। <clears throat> कैटरपिलर, इल्ली, तितली और मॉन्स, मॉथ का ये जो होता है कैटरपिलर होता है, मतलब अंडे से कैटरपिलर निकलता है, वहीं तितली में और मॉथ में होता है। ये शाकाहारी होता है। फायर फ्लाई, जुगनू, रात में दिखाई देता है आपको जुगनू, ये बरसात के बाद दिखाई देता है। जब इसके शरीर में एक प्रकार का एक प्रकार के हार्मोन का रिसाव होता रहता है, उसी से जब उसमें हवा लगती है तो उसी से लाइट सी जलती है और अगर ये किसी के कान में चला जाता है तो उससे बहरापन हो जाता है। लोकॉस्ट, टिड्डी शलभ है ये, ये टिड्डी शलभ है, ये फसलों को हानि पहुंचाने का कार्य करता है। सेंटीपेड मतलब आपका खन खजूरा, खन खजूरा जो होता है इसके शरीर पे बहुत से लेग होते हैं, रेशे के जैसे लेग होते हैं और ये अगर शरीर में कहीं चिपक जाता है तो इंसान का रक्त चूसने का कार्य करता है और ये ज़्यादातर कान में घुस जाता है। उसके बाद है आपका लुइस, सिर की जूं, सिर की जूं होती है जो सिर में हो जाने पे आपका रक्त चूसती है और उससे नई और जीव बन जाती हैं जो आपके लिए हानिकारक होते हैं, जिससे आपके सिर में दर्द होने लगता है। उसके बाद है आपका स्पाइडर, स्पाइडर जो है वो आपका <clears throat> मकड़ी, इसके एट पैर होते हैं, दो आइज़ होती हैं उसकी और ये बहुत तीव्र गति से कार्य करता है, बहुत मकड़ा बुन, जाला बुनने का कार्य करता है। ये बहुत हानिकारक होता है, अगर किसी के शरीर पे लग जाता है, पानी छोड़ देता है तो उससे बहुत कष्ट होते हैं, आपको बहुत ही पीड़ा होती है। उसके बाद आपका लीच, मतलब आपकी ये जोंक जिसको बोलते हैं, आम बोलचाल की भाषा में जोंक बोलते हैं। ये शरीर में अगर कहीं चिपक जाती है तो आपके शरीर का पूरा रक्त चूस लेती है, इसलिए इसको हटाने के लिए आपको सादा जो खाने वाला नमक होता है वो डालना पड़ता है, उससे ये मर जाती है। स्नैल, घोंघा, इसको घोंघा बोलते हैं, ये आपका तालाब में पाया जाता है, पानी में, पॉन्ड झीलों में। <clears throat> और लिजर्ड, लिजर्ड में छिपकली, ये भी बहुत ही जहरीला जीव है, इसकी स्किन में जहर होता है और इसमें एक अच्छी वो होती है, इसकी पूंछ में पुनरुद्भवन की क्षमता होती है, अगर टूट जाती है तो पुनः अपने आप उगाती है उसकी पूंछ। और आपका फ्रॉग है, लास्ट में आपका फ्रॉग है, यानी कि मेंढक, राना, इसका जंतु वैज्ञानिक नाम है राना टिग्रीना, जो कि <clears throat> भारतीय जंतु भारतीय मेंढक का नाम है राना टिग्रीना। ये आपका डिसेक्शन करने के काम आता है, चीन में इसका अचार बना के खाया जाता है और ये फसलों में रहता है, ये जलचर और स्थलचर दोनों प्राणी हैं, पानी में भी रहता है और धरती पे भी रहता है। ओके गाइस, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो दोबारा आप हमसे कहिएगा, मैं आपको फिर से समझाने की कोशिश करूँगी। एक बार पुनः मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको सबसे पहले मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। Okay bye.